सुप्रभात बच्चों, आशा करता हूं कि आप सभी कुशल मंगल होंगे। आज के सत्र में हम Aakarant Streeling के बारे में जानेंगे। Aakarant Streeling शब्द वे स्त्रीलिंग शब्द होते हैं जिनका अंत आ अक्षर से होता है। आ। आइए इसको उदाहरण से बेहतर तरीके से समझते हैं। अजा, अजे, अजाह। अजा अर्थात एक बकरी, अजे दो बकरियां, अजाह बहुत सारी बकरियां। उसी तरह कलिका, कलिके, कलिकाह। कलिका एक कली, कलिके दो कलियां, कलिकाह बहुत सारी कलियां। बालिका, बालिके, बालिकाह। बालिका अर्थात एक कन्या, एक बालिका, एक लड़की, बालिके दो लड़कियां, बालिकाह बहुत सारी लड़कियां। उसी तरह मुशिका, मूशिके, मूशिकाह। मूशिका एक चूहिया, मूशिके दो चूहिया, मूशिकाह बहुत सारी चूहियां। अब बच्चों आपने इसमें एक चीज नोटिस करी, अजा, कलिका, बालिका, मुशिका, इन सब का अंत आ अक्षर से हो रहा है। आइए कुछ और उदाहरण से इसे समझते हैं। कोकिला अस्ति, कोकिला कूजति, सा कूजति। कोकिला अस्ति अर्थात कोयल है, कोकिला कूजति अर्थात कोयल कूजती है या कोयल कू कू की आवाज करती है। सा कूजति वह कूजती है। कन्ये स्तः, कन्ये खादतः, ते खादतः। कन्ये स्तः अर्थात दो कन्या हैं, कन्ये खादतः अर्थात दो कन्या खाती हैं, ते खादतः वे खाती हैं। बालाः सन्ति, बालाः नृत्यन्ति, ताः नृत्यन्ति। बालाः सन्ति मतलब लड़कियां हैं, बालाः नृत्यन्ति लड़कियां नृत्य करती हैं, ताः नृत्यन्ति वे सब नृत्य करती हैं। मक्षिका अस्ति, मक्षिका उत्पतति, सा उत्पतति। मक्षिका अस्ति अर्थात मक्खी है, मक्षिका उत्पतति मतलब मक्खी उड़ती है, सा उत्पतति वह उड़ती है।
मेषिके स्तः, मेषिके चरतः, ते चरतः। मेषिके स्तः अर्थात दो भेड़े हैं। मेषिके चरतः दो भेड़ें चरती हैं। ते चरतः वे सब चरती हैं। चटकाः सन्ति, चटकाः कूजन्ति, ताः कूजन्ति। चटकाः सन्ति मतलब बहुत सारी चिड़िया हैं। चटकाः कूजन्ति मतलब बहुत सारी चिड़िया कूजती हैं। ताः कूजन्ति अर्थात वे सब कूजती हैं। आइए बच्चों, Aakarant Streeling को एक अनुच्छेद के जरिए बेहतर तरीके से समझते हैं। अत्र कलुषे स्तः, यहाँ कलुषे अर्थात भैंसें, दो भैंसें। अत्र कलुषे स्तः, यहाँ दो भैंसें हैं। एका तिष्ठति, एक खड़ी है। अपरा च उपविशति, और एक बैठी है। ते दुग्धम यक्षतः, वे दोनों दूध देती हैं। द्वे महिले वदतः, दो महिलाएं बात करती हैं। ते मम प्रतिवेशिन्ये स्तः, प्रतिवेशिन्यों का अर्थ होता है पड़ोसन, पास में रहने वाली। ते मम प्रतिवेशिन्यों स्तः, वे हमारी पड़ोसन हैं या वे मेरी पड़ोसन हैं। मम माता मार्जनीम धारयति, मेरी माँ मार्जनी को धारण करती है। मार्जनी अर्थात झाड़ू, मेरी माँ झाड़ू को धारण करती है या फिर मेरी माँ के हाथ में झाड़ू है या मेरी माँ हाथ में झाड़ू लिए हुए है। सा पशुशालाम तया मार्जयति, पशुशाला का अर्थ है वो जगह जहां पे पशुओं को बांधा जाता है, जानवरों को बांधा जाता है। सा पशुशालाम तया मार्जयति, वे वहां पशुशाला को झाड़ू लगाती हैं या पशुशाला में झाड़ू करती हैं। अत्र अनेका इष्टिकाः सन्ति, यहाँ इष्टिका मतलब होता है ईंट। यहाँ अनेकाः बहुत सारी इष्टिकाः ईंटें सन्ति हैं, यहाँ बहुत सारी ईंटें हैं। चित्रे एकः शौचालयः अपि अस्ति, चित्र में एक शौचालय भी है। तत्र एका घटिका अस्ति, घटिका का अर्थ होता है मटकी, वहां एक मटकी है। महिला खटवायाम शयनम कुर्वन्ति, खटवायाम अर्थात खाट पर या चारपाई पर, शयन अर्थात सोना।
अर्थात महिलाएँ खटवायाम खाट पर या चारपाई पर शयनम कुर्वन्ति, शयन करती हैं या सोती हैं। तो इस तरह से हमने एक अनुच्छेद के ज़रिए बहुत सारे Aakarant Streeling शब्द जाने। अब आपके लिए गृह कार्य है, आप इस अनुच्छेद में से जितने भी Aakarant Streeling शब्द मिलते हैं उनको ढूंढें, लिखें और उनके एक वचन, द्विवचन और बहुवचन तीनों लिखें। धन्यवाद बच्चों, आज के लिए इतना ही।